देपर नमर वन x बटे इपाँ इपाँ फॉर माना i इप्वर दी x अपाँ बटे इपाँ पाँ निए इसको मैं ऐसे निसकता हूँ X upon 1 plus X square का whole square dx माना left X square equal to T माना जो चीज हम मानेंगे इसका अब कलन इसके अंदर बिल जाएगे 2X dx equal to dt dx equal to dt upon इसका जो copy set है X का उसको इसके नीचे लियाएगा गुनान के तो X का अब ये कौन सा सूत बन जाएगा देखो I equal dt ये 1 upon 2 भार निकाल लो और 1 plus T square क्योंकि इससे पहली वाली क्लास में मैंने आपको बताया था कि अगर I equal integration of dx upon a square plus x square हो तो वो होता है 10 inverse x upon a यानि कि ये आपको बनता है 1 upon x square plus a square dx होता है तो उस condition में 1 upon a 10 inverse x upon a plus c तो ये बना आपका तो ये इसकी condition आई I equal to 1 upon 2 dt upon 1 plus t square 1 upon t 1 upon 2 ये t है तो 10 inverse t plus c आपको इठीको क्या माना है आपके x square माना है तो ठीका t का मान रखने का क्या माना था यापके t अपने x square माना था यापके t का माना दीजिएगा I equal to 1 upon 2 1 upon 2 10 inverse x square plus c I पर ये x upon 1 plus x k power 4 dx equal to 1 upon 2 10 inverse x square plus c फर्ष्ट आपका example किस पर का किया जाएगा next second question ये example mana I equal dx upon x square minus 4x plus 5 इसे में ऐसे नहीं है कभी भी ऐसे कुश्चन आते हैं तो सबसे पहले हम अपने ब्यापक सूथ्र के according इनको solve की देगा यानि कि हमारा सूथ्र बन जाए जैसे इनका पूर्वर्ग बनाओ पूर्वर्ग बनाओ इसे में ऐसे दिख सकता हम dx x square minus 4x plus 2 plus 3 or plus 1 इसको आप ऐसे भी दिख सकते हो dx upon x minus 2 whole square plus 1 जब इस परकार का सूथ के रूप में बन जाता है तो उस condition में हम अपना व्यापक सूथ के direct integration लगा सकते हैं सबसे ख़ले माना x minus 2 equal to t dx equal to dt x का करें जो dx हो जाएगा और 2 का करें ये तो 0 हो जाएगा इस value को ज्याद रखिएगा dx upon root t square plus y dx के इस्थान पर dt हो जाएगा अब आपका ये सूथ का root धारण कर लिया इसने आपको मानों होना चाहिए इंट्रिगेशन ओफ dx upon x square plus a square इसकर जो होगा लोग x plus root x square plus a square plus c ये इसका सूत्र होता है तो ऐसी ही हमारी ये condition बनी i equal to dt upon root t square minus 1 ये उसमें कोई किला स्थान नहीं a के स्थान पर 1 है और x square के स्थान पर t square तो इसे आप लिख सकते हो लोग t plus root t square plus 1 plus c t ती का मान रखने पर अब ये को मैंने डायेट लगा दिया सकता अगर हमको इस्टेंडर सूत्र हमको आते है तो आप इसका प्योग डायेक कर सकते हो नहीं तो आपको इसको मानना पढ़ता फिर उसको करो तो उससे पहले आप इसकी तीजे सीखनी जाती है तो उसको हम डायेट अप्लाई कर सकते हैं पी का मान रखने पर बी एक्स अपों एक्स स्कूर अप्लाई एक्स प्लाई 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 एक्स प्ल एक्स माइनस 2 पिलस एक्स स्क्वेर माइनस 4 एक्स पिलस 5 पिलस इस परकार हम इस कुछ तो ऐसे कर सकते हैं कि सब्सक्राइब दो टेक्निक है इसका पूर्ण बनाई है क्योंकि यह पूर्ण बनाने की विदी हम आठीवी साथ आठीवी नवी दस्वी ज्यादी तक पूरी कम्प्रीट कर्चते होते हैं कि अधिक पूर्ण बनाने की तो इसलिए आपको पूर्ण बनाना जरूरी है पूर्ण बनाना नहीं आएगा तो आपको प्रोग्लम्स काथी समस्या आती है उनको क्रेट करने में समय लगता है कोई चीज़ ऐसे असंबब लिए जो नहीं आती हो सारी चीज़े आप लोगों आती है बड़ लेकिन क्या पड़े पढ़ने की क्योंकि आज का बच्चा पढ़ना नहीं चाहता है आज बच्चा तो पकी पका अब लक्स में आम है तो पक जाना चाहिए तोड़के नेक में भी धाम तो तोड़ना भी पिसके में अपना पेट बढ़नेता हूं ऐसे ही आप लोगों को मुझे तो सवाल करें कराएं मिल जाए अती उत्तर लोगों से अच्छी बात क्या हो सकती है आज के बच्चों की थिंग थिंकिंग यह है बट सवाल को सवाल के तरीकी से हो लिए तो सबसे आपको पूर्ण बनाना अगर आप पूर्ण बनाना नहीं आता है तो फिर तो आपके उपर डिपेंड करता है कि आप क्या से करो तो यह चीज ऐसी पुरानी चीजे आपके लिए तो पुरानी हो चुकी है क्योंकि जब आप 12 इस्टेंडर में आ जाते हो तो उसमें यह चीजे सिखाई नहीं जाती ह नेक्स्ट एग्जाम्पिल अगला एग्जाम्पिल नमबर तीन डी एक्स बटे हुए एक्स इसक्राइब प्रस तू एक्स प्रस फाई यह एक्जाम्पिल आपका उसी तरीके से इसे पूर्ण बनाएए और पूर्ण बनाने के बाद अपना स्टेंडर फोर्म में आना चाहिए जो मैंने आपको बताया था कि अगर अपनी स्टेंडर फोर्म आ जाएगी तो अपना डायेट सोलूशन करते हैंगे इसका माना आई एक्वाल दी एक्स अपॉन एक्स स्क्वार प्लस टू एक्स प्लस आई इसे आप ऐसे लिख सकते हो आई इपॉल टू दी एक्स एक्स स्क्वार प्लस टू एक्स प्लस बन प्लस पूर्ण पांच को मैंने तोल लिए है इसको ऐसे लिख लीजेगा dx upon x plus 1 का whole square plus 2 का whole square वो को क्या नहीं सकते है 2 माना x plus 1 equal to t dx equal to dt dx upon dt upon t square plus 2 का whole square जब की आपको मालू में कौन सी फोन बनी dx x square plus a square equal to 1 upon a 10 inverse x upon a t plus c ये form इसके रूप में बनी है तो आप लिख सकते हो i equal to dt upon t square plus 2 का whole square 1 upon 2 10 inverse t plus c t का मान रखने पर t का मान रखने पर t i t i kुर्दी बना रखने x plus 1 i का मान जए आपके पास dx upon x square plus 2x plus 5 equal to 1 upon 2 10 inverse t की रखने रूप x plus 1 plus c इस पर का next right jumping 1 upon 5x minus 6 minus x square mana i equal dx upon minus 5x minus 6 minus x square आप इसे ऐसे लिख सकते हो dx इसे इसे बी आपको पूर्ण बनाना है यह एक्टीजर को इसका पूर्ण बनाना है क्योंकि यह आपका अच्छर पर्द है जब बनता है जब बनता है जब रेक्स इसके साथ जुड़ा हुआ होता है तो यह अच्छर पर्द है क्योंकि रेक्टीजर को इसके हो रहा है एक्स के हो रहा है इसलिए डी एक्स माइनस सिक्स माइनस क्या जोड़े क्या घटा है क्या जोड़े और क्या घटा है कि पांच एक्स इसके है क्योंकि आपको मालूम है पूर्ण बनाने के लिए हमको क्या करना चाहिए जैसे यह है एक्स स्पैर माइनस पांच एक्स कभी भी पूर्ण बनाते हो तो उसके अंजर इस परका जैसे a plus b या a minus b का whole square equal to a square minus 2ab plus b square तो 2 आ रहा है आपके पास तो मुझे 2 चाहिए तो उस condition में हम क्या करते है कि 2 से उपर और 2 से नीचे गुना किया जाता है जो चीज इसके अंदर है इसका वर्ग करके जोड़ो और वर्ग करके घटाओ x square minus 2 5 upon 2x plus 25 बटे 4 minus 25 बटे 4 क्या जोड़ा आपने 25 बटे 4 जोड़ा हो 25 बटे 4 घटाओ यह चीज इस यहाँ पे पुट करें x square minus 5x minus 2 गुना 5 बटे 2x plus 25 बटे 4 minus 25 बटे 4 ऐसे दिखो यह चीज आपको समझ में आनीब चाहिए अगर यह चीज के लिए नहीं है तो आप इसको clear नहीं कर सकते इस condition में इन चीजों को clear करना बहुत ज़रूरी है अगर यह चीज clear होगी तो यह सवाल होगा और यह चीज के लिए नहीं होगी तो सवाल नहीं होगा इसलिए यह चीज को समझना बहुत ज़रूरी है अगर यह चीज समझ में अभी बोला था इससे फैने स्कृशन्स को करने से कहने कि आपको पूलवर्ग बनाना आना चाहिए जो आपने कहीं किलास के पिछली किलास में आपने पढ़ चुका है इसलिए जो चीज आपकी बस्ती है दो को हटाने के बाद हो उसका पूलवर्ग करके जोड़ों को पूलवर्ग करके घटाओ यह बढ़िया इसको मैं ऐसे नहीं सकता हूं dx अपन माइनस 6 माइनस x2 माइनस 5 बटे जो एक्स प्रस 25 बटे 4 माइनस को माइनस से गुना प्लस को माइनस से गुना प्रस 25 बटे 4 क्योंकि आपने इसके अंदर तो माइनस को माइनस से गुना करें तो कितना जाएगा प्रस 25 बटे 4 इसको मैं ऐसे किसकता हूं dx अपन माइनस 6 प्रस 25 बटे 4 माइनस x स्क्वेर माइनस 2 पांच बटे 2x प्रस 25 बटे 4 ऐसे निसकता हूं फिर मैं इसको क्या करता हूं i equal to dx चार्ड अगुत तो यह आएगा पर्चेश माइनस 4 प्रस 25 अपन चार्ड माइनस यह किसका फूर बटे बन गया है x माइनस 5 बटे 2 का फूर इसका क्या dx अपोन 1 अपोन 4 माइनस x माइनस 5 अपोन 2 का फूर इसका फूर जब यह चीज आजाती है कि इसकार माइनस एक इसकार का सुन्तर बन गया है कि इसकार माइनस एक इसकार कि इसमें रूट है कि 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 जबकि आपको मालूम है dx root a square minus x square equal to sin inverse x upon a plus c होता है यही condition आपकी यहां हो गई तो इसको यहां लगाएं dx upon root 1 upon 2 ka whole square minus x minus 5 upon 2 whole square बराबर sin inverse x minus 5 बटे 2 बटे 1 बटे 2 plus c sin inverse dx 5 x minus 6 minus x square equal to sin inverse 2 लगुत्य बलो 2 x minus 5 2 से 2 कर जाएंगा plus c बटे 2 बटे 2 1 plus x x plus x की माना i equal i के बटाव मानो 1 plus x का whole square upon x plus x dx इसको और स्कार बोलो 1 plus 2 x plus x square upon x plus x dx इसको आप ऐसे रिजेगा 1 plus x square तो whole square plus 2 x इसको इसके निचे x का मानो x 1 plus x square इसके निचे रो x 1 plus x square dx अब इसे अला-अला कर लिजेगा 1 plus x square x square 1 upon x dx plus x x गया 2 बटे 1 plus x square dx इसे आप रिख सकते हो 1 upon x की स्केप पर होता है इसका समाता क्या होता है लोग x इसका क्या होता है twice 10 इंवर्स x plus x plus c इसका क्या होता है 1 plus x का बटे 1 plus x का बटे x plus x cube dx इसके रिख सकते है लोग x plus 210 इंवर्स X plus C net mana side 2X goes 2X upon 9 minus goes 2X इस में सब से भेल हम जो चीज मानेंगे let cos square 2X equal to T minus twice cos 2X sin 2X DX equal to T cos 2X sin 2X DX equal to DT upon 2 इस में गैपो लग दीजेगा I equal to 1 upon 2 DT upon 9 minus T square क्योंगी मैंने both square 2X कुट T माना था इसको आप ऐसे ही रिख सकते थे सका इसके ही SME सकार सकार QE 3 का ओन स्कार T का होन स्कार A स्कार minus T स्कार क्या बना 1 upon 2 sin inverse t upon 3 plus c sin 2x cos 2x upon root 9 minus cos 2x dx equal to 1 upon 2 sin inverse t upon 2 cos 2x plus c इस परकार इसका जो सोनुसर होगा ऐसे निकार सकते हो next उ सकती है उसे पास में पंढ़ार सकते होगा झाल झाल इसका अपकलर करेंगे तो हो रहेगा क्योंकि 2x का उपकरेंगे तो 2 आएगा कितना आएगा 2 आएगा तो 2 जाद 4 माइनस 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 that's all next last example है 2 की पावर एक्स 1 प्लस 4 एक्स dx के साइन उपस एक्स 2 एक्स प्लस C तो के का मान जाती है बिल्कुल सेम प्रोसस है जो अंज में जो आता है उसको अपन इसके बराबर एक्टे इसकी वेल्द आपको दी गए तो के का मान निगार सकते हैं तो देखेगा अपना पुराना प्रोसस इस माना आई इक्वल टू 2 एक्स 1 प्लस 4 एक्स दी एक्स मैं इसे ऐसे भी दिशकता हूँ तो की पावर एक्स 1 प्लस 2 एक्स की पावर 2 दी एक्स माना लेट तो की पावर एक्स इपल टू तो की पावर एक्स लोग इटो दी एक्स इपल टू तो की पावर एक्स dx equal to dt upon इसके इस्थान पर इसे रिखिए i equal to 2x dx इसके बरावर 1 upon log dt ये कितना होगया 1 plus t square question में root में yes yes ये हिएए 16 ये भी माई इस इसका समाकरा किया 1 upon low T2 sine inverse T plus C TG वे दुट रखो 1 upon low sine inverse E की पावर X 2 की पावर X plus C जबकि आपको पता है 2 की पावर X upon 1 minus 4 की पावर X dx equal to K sine inverse 2 की पावर X plus C इसको इसके परावर दिया गया है और जबकि ये माउख किसका आथा 2 की पावर X upon root 1 minus 4 X 4 की पावर X इसको इसको इसके इक्वाल कर दो इसको इसके इक्वाल कर दो कभी भी इसको मैं इसके इक्वाल कर दो K sine inverse 2 की पावर X plus C equal to 1 upon low sine inverse T plus C C से T कमान दिए था 2 की पावर X plus C C से C कर गया तो के इक्वाल टू 1 upon low E2 या के इक्वाल टू low 2E plus ये आपके के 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 की वैलू आईगी इसके कभी भी अगर ऐसा होता है तो हम इसको उपर ले जाकर ऐसा लिख सकते हैं अगर आप इसको ये भी लिखो तो ये भी सही माना जाएगा इतना करने के बार आपका कोई सारी सवाल के की वैलू चाहिए चाहिए ये आई कोई भी गलत नहीं होगा दोनों सही होगा मुझे आसा है कि आपको ये वीडियो पसंद जरूर आई होगी धन्यवाद